Welcome to the New Indian Mammal Series, Episode 4 Sloth Bear और भालू Sloth भालू उर सिडें परिवार से सम्बंदित है और इसे विबिन्न भाशाओ में अलग-अलग नामों से जाना जाता है जैसे हिंदी में भालू और कन्यडा में सोमरी कराली ये भारतिय उपद्वीप में पाही जाने वाली भालू की एक प्रजाती है पूर्ण विकसित नर भालू का वजन 80-180 किलोग्राम के बीच होता है जबकि मादा भालू का वजन 55-125 किलोग्राम के बीच होता है नर भालू के शरीर की लंबाई 4.5-6 फीट तक होती है पैर से कंधे तक की उचाईन लगबक 2-3 फीट होती है ये भालू मुख्य रूब से फल चीटियों और दीमकों को खाता है उनकी पास मुखीले पंजे होते है जोगरे चीटियों के घोसलू और दीमकों की बस्तियों को आसानी से लश्ट करने में सक्षम मनाते है भारत भालू की चान तजातियों का घर है जिनमें एशियाई काला भालू, हिमालय भूरा भालू, सन भालू और असामान्य स्लौद भालू शामिल है स्लौद भालू रातरीचर होते है और अपना दिन मांद गुफाओं या नदी के किनारे के ठंडे इलाकों में सोकर बिताते है उनके पास भोजन खोजने के लिए गंद की बहुत अच्छी समझ होती है लेकिन उनकी सुनने और देखने के शक्ति कमजोर होती है जबकि स्लौद भालू आम तोर पर अकेले रहते हैं संसादन प्रचुर मात्रा में होने पर उन्हें कभी-कभी समूओं में देखा जा सकता है मयस्क स्लौद भालू अकसर जोडे में आत्रा करते हैं और कुशल परवतारो ही होते हैं जो मनुष्यों की तुल्ना में तेज दौडने में सक्षम होते हैं वे सीधे खड़े होकर और हमला करने के लिए अपने पंजो का उप्योग करके अपना बचाव करते हैं